तो आज के हमारे होस्ट हैं जी हमजा शनवारी साहब, और ये भी uk के रिलेटेड वीडियो बनाते हैं। तो आपने प्रीवियस मैंने एक लिस्ट अपलोड की है uk के रिलेटेड, अगर आपने वो देखी है तो उसी के रिलेटेड अभी उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो हमजा भाई, एक बड़ा क्वेश्चन है कि Part Time जॉब के हवाले से तो एक वीडियो मैंने अपलोड की है कि जिसमें बताया कि कितनी अर्निंग होती है और क्या प्रोसेस होते हैं। तो अब एक कंपैरिजन पूछना चाह रहा था कि जो Full Time जॉब है वो भी वहाँ uk के अंदर मिल जाती है, और अगर मिलती है तो क्या कौन कौन से प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू जो है ना Full Time जॉब भी मिल सकती है?
अच्छा, Full Time जॉब जो है ना वो ड्यूरिंग स्टडी तो आपको अलाउ ही नहीं होता करना, क्योंकि कोई भी जो कंपनीज है ना, जब उनको पता लगता है कि आप स्टूडेंट हैं तो वो आपको हायर नहीं करती, क्योंकि आपको बीस घंटे अलाउ हैं तो फिर वो आपको उससे ज़्यादा हायर नहीं करती, क्योंकि उनको अपनी भी जो है वो रोजी रोटी प्यारी होती है। तो फिर आपको शुरू में तो Part Time जॉब ही करनी पड़ती हैं, लेकिन अ, जैसे जैसे आपकी डिग्री कंप्लीट होती है या आपको वोकेशंस होती हैं तो आप full time job find out कर सकते हैं अपनी फील्ड से रिलेटेड भी, और अ, अपनी जो है वो और भी उसके अलावा भी आप जो भी जॉब्स करना चाहें। तो उसके जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो इम्पोर्टेंटली सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म है वो है इंडीड। इंडीड के ऊपर आपको बड़ी आसानी के साथ जो है वो जॉब्स मिल जाएंगी। हर तरह की जॉब्स हैं, Part Time भी Full Time भी, हर किस्म की जितनी भी फील्ड से रिलेटेड भी आपकी जॉब्स हैं उसके ऊपर जाके बस आपने एक दफ़ा अपनी सीवी बनानी होती है। फिर आप डेली सुबह उठ के दस पंद्रह जॉब्स में उसमें अप्लाई कर दें, क्योंकि सीवी आपने एक ही दफ़ा बनाई होती है। तो आप जो है ना बस आपने अप्लाई नाउ करना होता है और कुछ भी नहीं आपने करना, तो वो बस अप्लाई उनको ऑटोमेटिकली आपकी तरफ से जो है वो सीवी आपकी भेज देते हैं। तो बस आप अप्लाई कर दें तो आपको होपफुली जॉब्स जो है वो मिल जाती हैं, अगर आपका थोड़ा सा अच्छा जो है वो बैकग्राउंड है, थोड़ा सा भी एक्सपीरियंस है और आपकी कम्युनिकेशन थोड़ी सी अच्छी है तो आपको जॉब्स मिल जाती हैं।
अच्छा, तो आपने ये बड़ा बताया कि एक इंडीड है, लिंक्डइन है। तो अब ये एक और क्वेश्चन राइज होता है कि क्या सेम सीवी हर, क्योंकि मैंने क्योंकि मैं Germany के अंदर काफ़ी लोगों से मिला हूँ, तो वहाँ यहाँ पे तो क्योंकि क्राइटेरिया थोड़ा डिफरेंट होता है, वो कहते हैं जो जॉब रिलेटेड सीवी होती है उसमें ऐड करके जिस तरह जॉब आई होती है उसके अंदर डाल के, क्योंकि अगर आप आपकी एक ही सीवी एक ही जॉब के रिलेटेड जाएगी, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पे इंटर यूरोप के अंदर जो मैंने नोट किया ये इनका एक कंप्यूटर सिस्टम होता है जो शॉर्ट लिस्ट करता है। तो अगर आपने कुछ चीज़ें जो कि उनकी डिस्क्रिप्शन या जॉब डिस्क्रिप्शन के हवाले से नहीं डालेंगे तो आपको शॉर्ट लिस्ट नहीं करती। Germany के अंदर तो ये होता है। तो uk के अंदर क्या होता है? दूसरा यहाँ पे लैंग्वेज बैरियर आता है, तो uk के अंदर इंग्लिश, क्योंकि अब एक और मज़े की बात है, हमारी अंग्रेजी होती है गुलाबी, ठीक है, <laughs> समझ रहे हैं, गुलाबी अंग्रेजी, और uk की इंग्लिश, इवन एक दफ़ा मेरी एक uk से मुझे कॉल आई थी, एक कंपनी थी Germany के अंदर है, तो वो मुझे इंग्लिश में बात करता है, ऐसे लगता है कि पता नहीं क्या बोल रहा है मुझे, वो थोड़ी देर बस हालांकि इंग्लिश फिल्में और पता नहीं इंग्लिश में बोलना इट- हमारे लिए इजी है, हम बोल लेते हैं, लेकिन उनकी इंग्लिश भी डिफरेंट है।
हम्म। हम्म।
तो क्या वहाँ पे जो लैंग्वेज बैरियर है, अब ये uk के अंदर कहते हैं इंग्लिश बोली जाती है, क्या लैंग्वेज बैरियर हमारी गुलाबी अंग्रेजी के साथ भी वो हमें जॉब देंगे?
हम्म। अच्छा, मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे नो डाउट इनका जो एक्सेंट है ना, वो समझते समझते आपको समझ आता है। ज़्यादातर आपको गेस ही करना पड़ता है कि इसने क्या कहा होगा। आपको उसके एक्सप्रेशन से जो है ना वो समझ आती है कि ये क्या। लेकिन ये है कि अ, यहाँ पे अंग्रेज़ों को इस बात का पता है कि इंग्लिश आपकी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, तो वो इस चीज़ को टॉलरेट करते हैं। असल चीज़ ये है कि आपको अपना मैसेज उनको समझाना आना चाहिए। बाकी जिस तरह पाकिस्तान के अंदर हम पढ़ते हैं ना जी, वर्ब की पहली फॉर्म लगानी है तो पास्ट टेंस में बात करनी है, वैसा कुछ भी नहीं है। बस आपको अपनी बात का जो मैसेज है वो सिर्फ उनको समझाना आना चाहिए। बाकी इतनी ज़्यादा कोई बहुत ज़्यादा वो कोई आपसे ग्रामर के सवाल नहीं पूछते <laughs> कि, कि आपने जो है बहुत ज़्यादा अंग्रेज़ी के पास्ट टेंस में बात करनी है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
<laughs>
तो अगर आपको एक नॉर्मल सी भी इंग्लिश आती है तो आप जहाँ पे जॉब में आ सकते हैं।
और Full Time जॉब में अ, कितनी अर्निंग हो जाती है लाइक पर एनम का, अगर आपको थोड़ा आइडिया? Part Time में तो आपने एक पिछली वीडियो में बताया था कि Part Time में आप पाँच से छः लाख या सात लाख तक कमा सकते हैं। तो Full Time अगर एक बंदा है जिसके पास स्किल्स भी हैं, वो ग्रेजुएट हुआ है, तो अगर वो Full Time जॉब शुरू करता है तो उसकी सालाना इनकम कहाँ से स्टार्ट होती है? मतलब कि कोई आइडिया, रफली आइडिया कोई बता सकते हैं आप?
अच्छा, मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे आपकी जैसे जैसे इनकम बढ़ती है ना, वैसे वैसे आपके ऊपर टैक्स भी बढ़ता जाता है। तो ये गवर्नमेंट, ये जो बरतानिया है या uk है, ये आपको बहुत ज़्यादा अमीर नहीं होने देते। ये कहते हैं कि सबके पास पैसे बराबर रहें, कोई मजदूर है तो उसके पास भी उतने पैसे रहें, कोई हाई लेवल बंदा है डॉक्टर के पास भी उतने ही पैसे होने चाहिए जितने मजदूर के पास हैं। इवन कोई काम करने वाली भी आपके घर आती है तो उसके पास भी उतने ही पैसे होने चाहिए, उसका भी स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ सेम होना चाहिए, गाड़ी भी उसके पास भी होनी चाहिए, बैंक बैलेंस भी उसका भी अच्छा होना चाहिए, क्योंकि स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ सबका सेम होना चाहिए। तो इस वजह से कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं पड़ता अगर आप Full Time जॉब भी कर रहे हैं। तो यही हो जाएगा कि आप में इसमें दो लाख और ऐड कर लें, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता।
मतलब कहने का मतलब ये है कि जो, और इसी वजह से तो मैंने अ, मैं भी क्योंकि थोड़ा सा ये Germany के अंदर रह के मैंने भी ये चीज़ें देखी हैं, uk के भी ऑलमोस्ट सेम होगा कि आप शायद इस बात को सेकंड करें कि बहुत से स्टूडेंट होते हैं ना, वो जब Part Time जॉब शुरू करते हैं ना तो पैसे आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। मतलब कि पाँच, जिस तरह आपने बताया पाँच छः लाख, या जिस तरह आपने बताया पाउंड्स में, तो लोग कमाने शुरू कर देते हैं और उसके बाद वो फिर Part Time जॉब में लगे, उनको अपनी फील्ड रिलेटेड जॉब या उसका कोई नहीं होता, वो कहते हैं भाई पैसे आ रहे हैं।
तो अ, इस वजह से वो अपनी फील्ड रिलेटेड जॉब को ढूंढना ही छोड़ देते हैं।
एग्जैक्टली।
और फिर उस ये मेरे ख्याल में एक टिप है कि अगर आप Part Time जॉब करें तो आपका फ्यूचर गोल जो है वो Full Time जॉब होना चाहिए। तो आप इसमें कोई चीज़ ऐड करना चाहिए, कोई एग्जांपल आपने देखी हो?
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही बात है, लेकिन बरतानिया के अंदर मसला ये है कि अगर आप Part Time जॉब में लगे रहेंगे तो आपको स्पॉन्सर्ड जॉब नहीं मिलेगी। यानी ना आपने स्किल सीखी है, ना आपने पढ़ाई में कुछ सीखा है, ना कुछ हो रहा। तो जब आपको स्पॉन्सर जॉब नहीं मिली तो फिर ऑटोमेटिकली यहाँ से आपको यहाँ वापस जाना पड़ेगा या कोई और रास्ता अख्तियार करना पड़ेगा। अदरवाइज फिर आप यहाँ पे स्टे नहीं कर सकते ना, Part Time जॉब्स ही करते रहें। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप स्पॉन्सर जॉब ढूंढें, अपनी स्किल से रिलेटेड, अपनी फील्ड से रिलेटेड जॉब आप ढूंढें।
ओके, तो आपने बताया कि और ये आपने वेबसाइट भी बता दी।